आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है सिद्धांत अग्निहोत्री, स्टडी Glows पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। एक्सपर्ट्स ने यह बोला है कि 2nd wave of COVID-19 खत्म होने वाली है। ये खुश हो जाओ, मुझे भी बहुत अच्छा लगा दोस्तों। वैक्सीनेट हो रहे हो कि नहीं? वैक्सीन लगाते रहो, क्योंकि 3rd wave को आपको वैक्सीन ही बचाएगी। कल मैंने बहुत बढ़िया लेक्चर लिया था, पता नहीं आपने देखा कि नहीं, जरूर देखो कि 3rd wave कैसे आएगी और 3rd wave से कैसे बच सकता है। अभी इसी वक्त जाके देखो। फिलहाल हम इस लेक्चर में देखेंगे क्या है। चैनल को सबसे पहले सब्सक्राइब करो, इंस्टा पे मुझे फॉलो करो, टेलीग्राम पे आओ। अ, ये India डॉट कॉम की खबर है और India Today ने इसको कवर किया है। 2nd wave of COVID-19 pandemic July से कंट्रोल होना शुरू हो जाएगा, खत्म नहीं होगा। खत्म तो बहुत मुश्किल है, लेकिन जुलाई से we will be able to control. अभी डिक्लाइन हो ही रहा है, बहुत सारे शहरों में, बहुत सारे प्रदेशों में हम देख रहे हैं कि केसेस कम जा रहे हैं। 3rd wave 6 से 8 महीने बाद आएगी, ठीक है। तो अगर जुलाई में covid-19 pandemic डिक्लाइन हुआ, कंट्रोल में आया, मुझसे बहुत लोग पूछते रहते सर पहले जैसी कंडीशन कब होगी, 2nd wave आती ही नहीं, 3rd wave भी नहीं आएगी। आप वेव समझते हो ना क्या है, देखो समझो, हमारी ये ग्राफ ऊपर गया, ऊपर गया, ऊपर गया, फिर से धड़ाम से नीचे आया, ये सितंबर हो गया, फिर उसके बाद एकदम से ऊपर कैसे जाने लगे, यानी कि 2nd wave, फिर ये नीचे आया, फिर एकदम से ऊपर नीचे तो 3rd wave, यानी कि जैसे ही केसेस बढ़ेंगे, पहले नीचे आकर फिर एकदम से केस बढ़ने लगेंगे, इसका मतलब वेव आ गई। वेव की कोई प्रॉपर डेफिनेशन नहीं है। दिल्ली में तो 4 वेव आ चुकी है, एमपी में भी ऐसा ही है, लेकिन यहां पे हम देश की बात कर रहे हैं क्योंकि देश में केसेस कंट्रोल हो गए थे, एकदम से फिर ऊपर गए। अब उसके बहुत सारे रीजन, हम हद से ज्यादा इररिस्पॉन्सिबल हो गए, ये मैंने आपको कल भी बताया था। तो 2nd wave जो है वो जुलाई तक कंट्रोल हो जाएगी, हम कंट्रोल कर सकेंगे। अगस्त तक चीजें बिल्कुल कंट्रोल में आ जाएंगी, ये मैंने आपको बताया था। अगस्त तक जो आपने देखे थे ना 10,000 15,000, वो होगा। तो अभी एक डेढ़ महीना और लगेगा पूरा कंट्रोल होने में। 3rd wave इसके 6 महीने बाद आएगी। कल आपको पता ही है, 3 मेंबर का जो पैनल है, जो Department of Science and Technology under Science Ministry of Government of India, इन्होंने बनाया है, ये बता रहे थे। और प्रोफेसर मनिंद्र अग्रवाल जो कि आईआईटी कानपुर से प्रोफेसर हैं, उन्होंने बोला कि फेज 3 लोकलाइज्ड होगा। आहा, बहुत अच्छा स्टेटमेंट, कलेजे को ठंडक पड़ गई sir, thank you so much. Phase 3 localised होगा और won't affect many people due to immunity. यही तो हम ये क्यों भूल रहे हैं कि वैक्सीनेशन हो रहा है। 3rd wave को बोला गया है कि वो बच्चों को ज्यादा हिट करेगी, लेकिन वैक्सीनेशन भी तो हो रहा है, लगातार हम वैक्सीन लगवा रहे हैं। दोस्तों आज खुद मुझे वैक्सीन लगनी है, लखनऊ में मैं अभी जा रहा हूं, अभी 9 बजे का स्लॉट है, तो अभी वही कि कितना 8:30 हुआ है, ठीक है। तो आप समझिए कि मैं लेक्चर करके वैक्सीन <laughs> लगवाने जाऊंगा। तो वैक्सीन के स्लॉट अब अवेलेबल हो रहे हैं और धीमे धीमे सबको वैक्सीन लग रही है, एक के बाद एक स्टॉक आ रहे हैं। और मैं वैसे कोविशील्ड लगवा रहा हूं, तो स्पुतनिक भी अभी आ रही है। तो यहां पे वैक्सीन लग रही है तो इम्यूनिटी वैसे ही ऊपर। अब और हर्ड इम्यूनिटी के लिए देखिए इतने सारे लोग इन्फेक्ट हुए, बहुत सारे लोग, केसेस बहुत ज्यादा हैं, उनकी भी नेचुरल इम्यूनिटी बनी।
साथ ही साथ 2nd wave ने हमारी इतनी कमर तोड़ दी है, घर उजाड़ दिए हैं कि अब हमको इतना तो पता लग गया है कि हम लापरवाही नहीं बदल सक-, बरत सकते। तो हम कहीं पे भी जाब मैं देख रहा हूं सब मास्क पहन रहे हैं। तो ये Covid appropriate behaviour, vaccine, natural immunity से, हर्ड इम्यूनिटी से 3rd wave को आसानी से टाला जा सकता है। और यही बोला है कि 3rd wave लोकलाइज्ड होगा, हर जगह नहीं, लोकल एरियाज में आएगी। जुलाई में देखिए 20,000 से कम केसेस आएंगे, ये रिपोर्ट में लिखा है। सूत्र मॉडल ससेप्टेड, इस बार सूत्र मॉडल बिल्कुल सही बैठा, susceptible, undetected, tested and positive. तो ये मैथमेटिकल मॉडल के मैंने कई बार बात की है। और एम विद्यासागर हैं जो कि सूत्र मॉडल में साइंटिस्ट हैं, मेन साइंटिस्ट है जो कि इसमें इन्वॉल्व हैं, और यही बोला है कि अगर covid 19 अप्रोप्रिएट बिहेवियर मेंटेन नहीं है तो 3rd wave, तभी 3rd wave आएगा 6 से 8 महीने में, वरना तो ये भी नहीं आएगा। ओके, हालांकि सूत्र मॉडल ने अभी कोई 3rd wave को प्रेडिक्ट नहीं किया है, they are working on it. के विजय राघवन जो प्रिंसिपल साइंटिफिक एडवाइजर, इन्होंने 5 मई को बोला है कि 3rd wave आ जाएगी। वैसे मेरे ख्याल में 3rd wave बोल, ये अच्छा सही है ये, क्योंकि ये लोगों के दिमाग में रहना चाहिए कि अगर सही से नहीं रहोगे तो तीसरी वेव आएगी, वरना लोग फिर से कैजुअल हो जाएंगे। ओके, 2 दिन बाद हालांकि के विजय राघवन ने बोला कि 3rd wave में भी ना आए, लेकिन स्ट्रांग मेजर्स लेने पड़ेंगे। तो आई होप ये लेक्चर आपको समझ में आया होगा। तो जुलाई तक, अ, वेट करिए, और जब तक वैक्सीनेट नहीं हुई है, वैसे तो देखिए मास्क अब एक नया रूल बन गया, नया रूटीन बन गया है, ये अपनी लाइफ में अडॉप्ट कर लीजिए, और अच्छा है मास्क लगाना। खुश रहिए, पढ़ते रहिए। दिस इज सिद्धांत अग्निहोत्री साइनिंग ऑफ। वेबसाइट चालू हो गई है दोस्तों, आपको पीडीएफ अब वहां पे मिल जाएगी। Thank you so much.